जो घटना हुई है गोमती नगर में, उस पर आपने कई अ, अ, सवाल खड़े किए हैं, तो क्या आप कहना चाहते हैं इस मुद्दे पर और क्या वजह है कि आपको नाराज़गी है भाजपा और योगी सरकार?
भाई देखिए, किसी सरकार से हमारी नाराज़गी नहीं है। नाराज़गी हमारी यह है, पहले तो हम उस घटना की भर्त्सना करती है ओबीसी पार्टी पूरी तरीके से, ये गलत है। मगर ये इसमें सोलह अपराधी गिरफ्तार हुए और सोलह अपराधी गिरफ्तार हुए और जाति सूचक माननीय मुख्यमंत्री जी ने विधानसभा में जाति सूचक करके बताया कि पवन यादव और मोहम्मद फलाने ये दो लोग हैं और इनके ऊपर सद्भावना नहीं, बुलेट ट्रेन चलेगी। तो मैं कहना चाहता हूं कि क्या सोलह अपराधियों में केवल यादव और मुसलमान हैं? और क्या यादव और मुसलमान अपराधी होता है, इसका कौन मोहर लगाएगा? और यादवों का मान स्वाभिमान और मुसलमानों का भी मान स्वाभिमान, हम भी पिछड़े हिंदू हैं। पिछड़े हिंदुओं के ऊपर क्या आप बांटने और राज करने का काम करेंगे? अपराधी की कोई जाति नहीं होती है, ना ही पीड़ित की कोई जात होती है।
ये तो योगी भी कहते हैं कि अपराधी की कोई जाति नहीं होती है और उन्होंने कार्रवाई भी की है, कई माफियाओं के खिलाफ बुलडोजर भी चला है। आज भी अगर बात करें अयोध्या में, समाजवादी पार्टी का नेता था जिसने 12 साल की बच्ची से रेप किया था, आज भी बुलडोजर चल रहा है। तो क्या आप मानते हैं कि जो उनकी सोच है वो गलत है?
भाई बहुत अच्छी सोच है, अपराधी की कोई जाति नहीं होती है, ओबीसी पार्टी भी कहती है, और पीड़ित की भी कोई जाति नहीं होती है। मगर क्या केवल दो जातियां सोलह लोगों में थीं? केवल दो जातियां उनको दिखाई दिया? और मैं पूछना चाहता हूं, हाथरस में कांड हुआ, एक सौ बत्तीस लोग मारे गए, वो किस कास्ट का आदमी है? उसके खिलाफ अभी तक एफ आई आर नहीं हुई उस बाबा के ऊपर। विधायक है जिसके ऊपर सैकड़ों केस हैं, उसके खुलेआम घूम रहा है, उसके ऊपर क्यों केस नहीं हुआ? तो कहीं ना कहीं देखिए, ये जो डिस्क्रिमिनेशन है वो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। और आपको मैं बताना चाहूंगा सोलह लोगों में कौन लोग थे, ये पूरी जनता को जानने का अधिकार है।
मुख्यमंत्री ने जो नाम बताए हैं वो मुख्य आरोपी और जो उसका स- सहयोगी था उसका नाम बताया, अभी दो ही नाम केवल उन्होंने बताए हैं, लेकिन अन्य आरोपी थे इससे उन्होंने इनकार भी नहीं किया।
एक साथ सोलह लोग गिरफ्तार हुए हैं और वीडियो जो दिखाई दे रहा है, जो वीडियो वायरल है, तमाम लोग उसमें हैं। आप देखिए यहाँ पे इसमें जो नाम था सोलह आरोपियों में कौन कौन लोग हैं। अभिषेक तिवारी, आशीष सिंह, विराज साहू, अर्जुन अग्रहरी, रतन गुप्ता, अमन गुप्ता, अनिल कुमार, प्रियांशु शर्मा, विकास भंडारी, मनोज कुमार, कृष्णकांत गुप्ता, जय किशन, अभिषेक साहू, सुनील कुमार, पवन यादव और मोहम्मद अरबाज। तो क्या केवल पवन यादव और मोहम्मद अरबाज ही इंगित किया गया? ये यादव समाज संपूर्ण यदुवंशियों के लिए कहीं ना कहीं हमारे लिए शर्मनाक है कि हमें अपराधी जाति घोषित कर दी गई है, जिसके लिए हम माननीय न्यायालय में भी जाएंगे। और दूसरी चीज, मैं पूछना चाहता हूं उन पार्टियों से जो इन दो कम्युनिटियों का, यादवों का और मुसलमान का लेकर के लगातार राज करने का काम किया है, समाजवादी पार्टी और उसके मुखिया आदरणीय akhilesh yadav जी से पूछना चाहता हूं, अब तक क्यों आपने इस पे अपना बहिष्कार नहीं किया, क्यों आपने इस पे अपना कोई बयान जारी नहीं किया, क्यों नहीं विरोध जारी किया? इसका मतलब हम मान ले समाजवादी पार्टी और akhilesh yadav ये मानते हैं कि यादव अपराधी कम्युनिटी है और मुसलमान अपराधी कम्युनिटी है। हम भी इस देश के संविधान से चलने वाले लोग हैं, मगर आदरणीय योगी जी ये गलत हुआ है कि केवल आपने दो जातियों का नाम लिखा है, आपने सोलह जातियों का नाम लेना चाहिए था।
समाजवादी पार्टी में भी काफ़ी लंबे समय तक रहे, वरिष्ठ नेता भी रहे आप समाजवादी पार्टी के, कई विभिन्न पदों पर आप रहे प्रदेश कार्यकारिणी में। तो क्या क्या लगता है इसीलिए आपको भी दर्द हो गया है कि या पवन यादव का नाम ले दिया गया, ऐसा तो नहीं है कहीं?
नहीं, दर्द नहीं। देखिए, हम लोग ओबीसी पार्टी पिछड़ों की देश की पहली पार्टी है जहां हंड्रेड परसेंट पिछड़े और दलितों को साथ लेकर के हम लोग चलने का काम करते हैं। जो लोग आज पीडीए का नारा दे रहे हैं, जिन लोग पीडीए के वोट से आज जीत करके संसद में सैंतीस सीट मिल गई और उसमें सबसे जो बीस परसेंट आबादी है जो उत्तर प्रदेश का यादव समाज और जो मुस्लिम आबादी है देश की, देश की और उत्तर प्रदेश की, उसके वोट से आप राज करते हैं और उसके जब उसके ऊपर अत्याचार होता है, उसके नाम को बदनाम किया जाता है, तो आप बोलने का काम नहीं करते हैं। हम नेताजी के, आदरणीय नेताजी के, मुलायम सिंह यादव जी के, उनके नीतियों से प्रभावित होकर उन्होंने पार्टी में सन दो हज़ार में मुझको जोड़ने का काम किया था और तब से लगातार मैं बाईस साल तक समाजवादी पार्टी का सेवा दिया, मगर कहीं ना कहीं जब नेताजी को दरकिनार कर दिया गया तो मैंने मान लिया जो अपनों का नहीं, जो अपने पिता का नहीं, वो दूसरे का क्या हो सकता है। तो हम लोगों ने ओबीसी पार्टी का गठन किया।
आप फिर भी अखिलेश के ऊपर से कह रहे हैं आप कि उनको विरोध करना चाहिए योगी जी के जो दो आरोपियों का नाम लिए उसका, आप अखिलेश से चाहते हैं विरोध करें, जबकि आप उनके खिलाफ होने की भी बात कर रहे हैं।
बिल्कुल ये उनका दायित्व तो बनता है भाई। सबसे अधिक आज, आज मानी जाती है समाजवादी पार्टी का, अगर कहीं सबसे अधिक कोई वोटर है तो यादव समाज है और मुसलमान समाज है। तो आप केवल अच्छा अच्छा खाएंगे मगर जब बुरा बुरा रहेगा तो उस पर चुप हो जाएंगे। आपको सब कुछ चाहिए तो सब कुछ तो नहीं मिलेगा। जनता समझ चुकी है दो हज़ार सत्ताईस का चुनाव आ रहा है, ओबीसी पार्टी ओबीसी समाज को और खासकर मुसलमान समाज को भी और दलित समाज को भी एकजुट करके ताल ठोकने वाली है। तो निश्चित तौर पर ओबीसी पार्टी अपना एंगल रखी है। अभी देखिए ना, इस पे कोई बोल ही नहीं रहा है कि जब आरक्षण में आरक्षण कोटा में कोटा लागू हुआ, जो हमारे दलित समाज के भाई हैं, आज देखिए
मायावती ने आप सवाल उठाया है इस पर, आरक्षण का जो बिल पास हुआ उस पर आवाज़ उठाया उन्होंने, इसे गलत असंवैधानिक करार।
बिल्कुल असंवैधानिक। अगर आर्टिकल तीन सौ इकतालीस आप देखिएगा तो उसमें कहीं ना कहीं ये संविधान का और संविधान की प्रस्तावना का ये एक तरीके से उल्लंघन है। हम ओबीसी पार्टी कतई इससे सहमत नहीं है और यहाँ तक जो ओबीसी में भी क्रीमी लेयर लगाया गया है उसको भी हम संवैधानिक मानते हैं। और जहाँ तक रही एस सी एस टी की बात, तो उनका तो छुआछूत से संबंध है। तो ये बताइए आर्थिक आधार पे कहाँ क्रीमी लेयर आप लगा दिए, तो आर्थिक आधार पे लगा देंगे तो कहाँ आएगा, रोस्टर प्रक्रिया में तो फिर वो खत्म हो जाएगा। तो निश्चित तौर पे ये बहुत ही असंवैधानिक है और ओबीसी पार्टी इससे सहमत नहीं है।
नजूल की ज़मीन को लेकर बड़ा विवाद इस समय चल रहा है, क्या लग रहा है माफिया ही काबिज है नजूल की ज़मीन पर, या फिर जो है जो akhilesh yadav का ट्वीट है मुख्यमंत्री को लेकर कि अधिकतर भाजपा के नेताओं का उस पर हवेली भवन बने हुए हैं, इसलिए इस बिल को विधान परिषद में गिरा दिया गया, तो क्या लगता है आप कितना सहमत हैं अखिलेश के ट्वीट से उनकी बात?
नहीं, देखिए बिल्कुल सही बात है। और अगर आप देखेंगे, आप तो पत्रकार हैं, सम्मानित पत्रकार हैं और आप एनालिसिस और रिसर्च में भी देखते हैं, आपकी बड़ी अच्छी पत्रकारिता होती है। मगर आप देखिएगा, अगर आप पता कीजिएगा, जो नजूल की जो भूमि है, निश्चित तौर पे उस पर बड़े-बड़े लोगों का कब्जा है। आम आदमी तो बेचारा परेशान रहता है, आम आदमी के हक की बात नहीं की जाती। देखिए कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, आम आदमी के साथ हो रहा है, पिछड़ों के साथ हो रहा है, दलितों के साथ हो रहा है।
अखिलेश जो कह रहे हैं कि गरीब को भी उजड़ जाएंगे, इससे तो लग रहा है कि सही है, और योगी जी तो कह रहे हैं कि गरीब ना उजड़ें इसलिए इस विधेयक को पास नहीं किया गया, लेकिन केशव मौर्य आप कह रहे हैं कि अगले सत्र में इसे पास कर देंगे। तो क्या लगता है ये गरीबों से जुड़ा हुआ मुद्दा है और या फिर लगता है कि जो अखिलेश कह रहे हैं उनकी बात सही?
नहीं, इन लोग का आपसी पॉलिटिक्स है, ये लोग आपस में अपना पॉलिटिक्स कर रहे हैं, मगर जनता का हित सरकार को देखना चाहिए, जिसमें जनता का हित हो सरकार को वही निर्णय और कदम उठाना चाहिए।
मतलब पास होना चाहिए बिल, आपको लगता है कि ये जो बिल है, है इसको पास करना चाहिए?
इस पे पहले डिबेट होना चाहिए, कम से कम विधानसभा में इस पे डिबेट हो, और क्या ये पूरे देश में क्या इम्प्लीमेंट हो सकता है, तो देश स्तर का इसको मामला बनाया जाए, तो इस पे तो डिबेट होकर के जो चीज़ें सही होंगी वो डिबेट में आ जाएंगी। बिना डिबेट किसी चीज़ को हम पास करते हैं या गिरा देते हैं तो कहीं ना कहीं यह शक के घेरे में होता है।
आपको लगता है कि मतलब इस पे बाकायदे गहन रूप से चर्चा होनी चाहिए और उसके बाद इस विधेयक को लाना चाहिए आगे?
भाई बिल्कुल इस पे गहन रूप से चर्चा होनी चाहिए और जनता को भी इसमें, जो जनता के प्रतिनिधि हैं, जो जनता के लोग हैं, जो सोशल वर्कर्स हैं, जो ग्राउंड लेवल पे काम कर रहे हैं, कमेटी पहले बनाई जानी चाहिए, इसका सर्वे कराया जाना चाहिए, कितने लोगों के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ रहा है, कितने लोगों को लाभ होना चाहिए, ये भी सार्वजनिक होना चाहिए, उसके बाद ये सब लॉ पास होना चाहिए।
देखिए, मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने जिस तरह से दो आरोपियों का नाम लिया है, इस पर जो ओबीसी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं काली शंकर ने विरोध जताया। उनका कहना है कि और भी जाति और तमाम जो लोग हैं वो इसमें थे, क्योंकि अपराधियों की कोई जाति नहीं होती, कोई धर्म नहीं होता है, इसलिए वे उनकी बात का विरोध कर रहे हैं। इसके साथ ही नजूल की जो ज़मीन है इसे लेकर उनका कह, साफ कहना है कि ये देखा जाया जाना चाहिए कि जो गरीब हैं उनका इसमें नुकसान ना होने पाए, और अगर भू माफियाओं के खिलाफ इस पर कार्रवाई हो रही है तो वो कतई गलत नहीं है, लेकिन विधेयक लाने के पहले इस पर बाकायदे चर्चा होनी चाहिए और जो भी आम सहमति बनती है उसमें पूरे देश में इसका क्या इम्पैक्ट, क्या प्रभाव पड़ेगा, ये ज़रूर ध्यान में रखना।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।